नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu और आप देख रहे हैं Technical sonu tech channel. इस वीडियो में मैं आपको जा रहा हूं बताने कि मेन आउटलेट आप कैसे निकालेंगे ताकि जो है पाइप कम से कम लगे और कस्टमर का जो पैसा है ना वो बचाया जा सके। साथ में एज ए Plumber, Plumber के हित में यहाँ पे मैं आपको बता रहा हूँ कि प्रेशर को आप कैसे मेंटेन करेंगे, कम से कम पाइप में प्रेशर को आप कैसे बढ़ाएंगे। देखिए यहाँ से एक आउटलेट निकल रहा है। अब टोटल जो Bathroom है ना यहाँ पे इस घर में छः Bathroom है और दो यहाँ पे किचन है। टोटल जो कितना है यहाँ पे आठ आउटलेट हो रहा है ना, लेकिन इसको मैं छः आउटलेट में एडजस्ट करने वाला हूँ। और ऊपर जो टैंक के पास पाइप लगने वाला है ना वो दो ही आउटलेट निकलने वाला है। दो इंच के मोटे डाया का पाइप लगाऊंगा मैं ताकि जो है कम से कम पाइप को लगाया जा सके। यहाँ पे ये जो पाइप पाइप आप देख रहे हैं ना, ये मिनिमम पाइप लगा हुआ है, कम से कम पाइप लगा हुआ है, आप देख रहे हैं। अभी यहाँ पे तीन आउटलेट बन बन चुका है। देखिए यहाँ पे ये सवा का पाइप इस Bathroom से निकला। अब ये जो है ये पाइप मेरा दो Bathroom को सप्लाई दे रहा है मेट्रोपोल के साथ में, वो भी आपको अलग से लाइन डालने की ज़रूरत नहीं है, बहुत ज़्यादा कॉस्टली हो जाएगा। तो सवा इंच का पाइप है और उसके बाद इसको मैं reduce कर दिया हूँ क्योंकि अगर मेट्रोपोल सवा बाई सवा का लग रहा है तो reduce करना पड़ता है। अभी सवा है, आगे डेढ़ हो जाएगा देखना। तो मेट्रोपोल अपना सवा बाई डेढ़ की तरह ही काम करेगा, दो साइज में आता है हर ब्रांड में। ये भी सवा है, ये जो है सिर्फ एक Bathroom को सप्लाई दे रहा है और ये वाला जो है इसी फ्लोर पे दो Bathroom को सप्लाई दे रहा है। एक तो यहाँ से जा रहा है और सेकंड देखिए टी लग के यहाँ पे जा रहा है। अब यहाँ पे टोटल तीन पाइप आप देख रहे हैं, दो आउटलेट है और एक जो है ये भी सॉरी ये भी आउटलेट है, एक इंच एक इंच का आउटलेट है। ये जो है मेरा ग्राउंड फ्लोर पे जा रहा है। तो ग्राउंड फ्लोर पे आपको यहाँ पे अगर टैंक का हाइट बहुत ज़्यादा है तो फिर आपको मोटे डाया का पाइप ग्राउंड तक ले जाने की ज़रूरत नहीं है। अभी ये reduce हो जाएगा यहीं से। देखिए तीन पाइप हो गया। अभी यहाँ पे आप देख रहे हैं ना, देखिए यहाँ तक सवा है, उसके बाद इसको मैं reduce कर दिया, डेढ़ बाई सवा कर दिया बुश दे के। उसके बाद ये जो एक इंच का है इसको भी reduce कर दिया, मोटा डाया कर दिया, इधर मैं सवा बना दिया इसको मैं। देखिए ऊपर वाला डेढ़ हो गया, यहाँ सवा है, इधर डेढ़ हो गया, फिर ये इधर एक इंच है, इधर सवा हो गया, फिर ये इधर सवा है, इधर डेढ़ इंच हो गया। तो अब यहाँ पे डेढ़ इंच का दो पाइप, उसके बाद सवा का एक पाइप, तीन पाइप ये हो गया। फिर नीचे यहाँ पे आप देख रहे हैं ये भी reduce कर दिया, ये आउटलेट है, नीचे से एक इंच आ रहा है, ऊपर यहाँ पे सवा हो गया। तो अभी यहाँ पे टोटल जो पाइप है ना कितना हो गया, यहाँ पे पांच पाइप देख रहे हैं आप, दो पाइप डेढ़ इंच का है, उसके बाद दो पाइप सवा का है, एक पाइप अपना मोटर वाला है, ठीक है। यहाँ पे ये देखिए लॉबी के अंदर से कटिंग करते हुए इस फ्लोर का, ग्राउंड का और प्लस इस फ्लोर का पूरा आउटलेट यहाँ से मैं निकाल रहा हूँ। अगर यही पाइप को अगर मैं छत के ऊपर से घुमाया था ना तो इसका तीन गुना पाइप एक्स्ट्रा लगता, बस इसीलिए यहाँ पे कटिंग चिपिंग करवा के कम से कम पूरा पाइप बचा दिया मैं। और ये कैसे होगा, ये जो परफेक्ट वाले हैं ना, परफेक्ट वाले कभी भी नहीं करेंगे, वो बर्बाद कर देंगे यहाँ पे कस्टमर को, क्योंकि उनको रनिंग फिट बढ़ाना है तो ज़्यादा एरिया बढ़ाए, जितना ही रनिंग फुट बढ़ाएंगे उतना ही उनका पैसा बनेगा, लेकिन कस्टमर बर्बाद हो जाएगा, प्रेशर लो हो जाएगा और कस्टमर का पैसा बहुत ज़्यादा लगने वाला है। मोटे डाया का पाइप है अगर लो बजट वाले कस्टमर हैं तो भिखारी बना देंगे, ठीक है। तो कम से कम पाइप में आप काम कैसे करवाएंगे, एज ए कस्टमर, कस्टमर के लिए बोल रहा हूँ, आप ठेका दीजिए काम करवाने का, ठेका दीजिए, मैं दस रुपये दूंगा, बीस रुपये दूंगा, उस हिसाब से आप काम करवाइए। रनिंग फिट में अगर कस्टमर काम करवाते हैं Plumber से तो अपना रनिंग फिट बनाने के चक्कर में ये पाइप को एक्स्ट्रा लगाएंगे और आपको बर्बाद करेंगे, ठीक है, वो काम नहीं करना है। और एज ए Plumber के लिए बोल रहा हूँ, ब्रांड वैल्यू अपना बढ़ाने के लिए, मार्केट में अच्छा नाम कमाने के लिए, लंबे समय तक टिके हुए रहने के लिए आपको इस तरह से काम करना है। किसी भी कस्टमर का नुकसान नहीं करवाना है, उल्टा सीधा पाइप को आपको नहीं घुमाना है। ठेका लीजिए, चाहे आपका दो रुपये ज़्यादा बचे या फिर कम बचे, लेकिन आप बढ़िया काम करिए, ठीक है। देखिए इस तरह से मेरा मेन आउटलेट जा रहा है और इसको मैं तीन गुना पाइप यहाँ पे बचाया हूँ। जो पाइप घूमने वाला था उसको मैं सारा घुमा दिया, यहाँ पे कटिंग चिपिंग करवा के इसको मैं ऊपर उठा दिया। कभी भी मेन आउटलेट को फ्लोर में डालना है, भले ही मेहनत लगे, कस्टमर से बोलो एक्स्ट्रा पैसा लो और नहीं देता है तो मत करो, लेकिन गंदा काम आप ना करें। ये ऊपर से आप निकालिए इस तरह से। देखिए यहाँ पे यहाँ पे आ गया, दो पाइप यहाँ से निकल रहा है, दोनों ही अभी इसके बाहर एक इंच का है और यहीं पे ये reduce हो गया, सवा हो गया है। दरअसल ये दोनों किचन का अपना पाइप है, एक ग्राउंड का है और एक फर्स्ट का है। अब टोटल पाइप यहाँ पे सात पाइप हो गया है, ठीक है। अब आपको लगेगा यहाँ पे ज़्यादा पाइप है, तो ये ज़्यादा नहीं है Bathroom के हिसाब से, क्योंकि अगर ज़्यादा मैं लगाता तो ये जो सात पाइप है ना, यहाँ पे ये होने वाला था नौ पाइप, लेकिन इसको मैं टोटल छः आउटलेट में कंप्लीट कर दिया और एक जो है मेरा अपना मोटर वाला है, ठीक है। तो आउटलेट मेरा यहाँ पे ऊपर हो गया सवा का, उसके बाद फिर इसमें भी इसमें भी है दो सवा का, उसके बाद दो डेढ़ का है और एक मेरा एक इंच का है मोटर वाला। अब आप देख रहे हैं इस तरह से सारा जो मेन आउटलेट है आगे गया यहाँ पे। उसके बाद आप देख रहे हैं ना यहाँ पे आया, यहाँ पे देखिए किस तरह से उठाया मैं। क्या ये रनिंग फिट वाले उठाएंगे? रनिंग फिट वाले जल्दी जल्दी काम मार के किनारे हो जाएंगे, भाग जाएंगे। यहाँ पे प्रेशर गया भाड़ में तेल लेने, यहाँ पे दबा के एल्बो लगाएंगे, ये 45 नहीं लगाएंगे, 45 लगाने में बहुत ज़्यादा समय लगता है, तो ये ठेका जो लेगा ठेका वाला ही लगाएगा, ठीक है। देखिए दो फोर्टी फाइव, दो फोर्टी फाइव, दो फोर्टी फाइव सब लगा के इस तरह से यहाँ पे उठाया मैं। यहाँ पे आप जो है लॉन्ग रेडियस बैंड आप लगाइए या फिर चाहे इस तरह से आप बनाइए, ठीक है। उसके बाद देखिए इधर भी आप देख रहे हैं ना 45 से सारा काम हुआ है। 45 लेके इसको मैं बाहर लिया, अब ये सीधा जाएगा टैंक में कनेक्ट होने वाला, बस जस्ट इसके ऊपर जो है आठ फीट कटिंग होकर टैंक में पहुंचेगा वो। इस तरह से यहाँ पे काम हुआ है। देखिए इस तरह से आउटलेट निकाला गया है। और यही पाइप जो है अगर मैं छत के ऊपर से घुमाता ना भैया तो तीन गुना चार गुना पाइप एक्स्ट्रा लगता। सोचिए यहाँ पे डेढ़ डेढ़ इंच का पाइप है, एक एक इंच का पाइप है, सारा महंगा पाइप है। इस तरह से काम करना आपको। देखिए ठेका में बस यही फ़ायदा होता है, Plumber जो है आपका पाइप बचा देगा, बहुत ज़्यादा पैसा बचा देगा। इस तरह से मेन आउटलेट सारा मैंने यहाँ पे निकाल रखा है। तो बस इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। इस वीडियो में मुझे आपको ये अवेयर करना था कि एज ए कस्टमर और एज ए Plumber दोनों के हित में ये वीडियो था अवेयर करने के लिए कि किस तरह से मेन आउटलेट आप निकलवाएंगे। अगर एज ए कस्टमर ये वीडियो को देख रहे हैं, Plumber आपको लगता है कि पाइप को मेरे छत के ऊपर से उल्टा उल्टा पूरा घुमा रहे हैं, लंबा सारा पाइप तो है, तो आप थोड़ा सा दिमाग लगाइए कि पाइप को कैसे बचाया जाएगा।
Plumber के लिए भी बोल रहा हूँ, आप जो अगर कम से कम बजट में कस्टमर का काम कर देते हैं ना Plumber भैया, तो कस्टमर जो आपके बारे में सोचेगा, बढ़िया काम करके देंगे, वो सौ कस्टमर से जाके बोलेंगे, ठीक है। तो इसलिए काम भी बढ़िया आप करिए और कम से कम पाइप में कोशिश करिए कम से कम पाइप में कस्टमर का जो काम है निपट जाए, ठीक है। तो हमें उम्मीद है ये जानकारी आपको बस अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर दोस्तों पसंद आया हो, आपको लगता है इस वीडियो से थोड़ा भी जानकारी आपको मिला हो और ये जो बातें मैंने बताई अगर आपको लगता है बिल्कुल सही बोला है, तो फिर आप वीडियो को लाइक करिए ज़्यादा से ज़्यादा और शेयर करिए अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा, ठीक है। और साथ ही अगर आप लोग चैनल पर नए हैं, चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कीजिए। यूट्यूब पे देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, फेसबुक पेज पे देख रहे हैं पेज को जरूर फॉलो कीजिए। साथ में और भी सोशल मीडिया का लिंक मैंने दिया है नीचे वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेरे दोस्तों, जहां से आप मुझे अभी फॉलो कर सकते हैं। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतने ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।